क्रिकेट के मैदान में कूद चुके हैं सियासी गलियारे के महत्वपूर्ण खिलाड़ी, यानी कि भारत के अहम अहम नेता। अब भारत और पाकिस्तान का जो मैच होने वाला है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप 24 अक्टूबर को जो होने वाला है, उस पर एक ग्रहण मंडरा रहा है और जो दर्शक हैं वह भी दो भागों में बट चुके हैं। एक का कहना है कि जब आतंकियों द्वारा हमला किया जाता है, हमारे लोगों को निर्मम हत्याएं की जा रही है जम्मू कश्मीर, श्रीनगर तमाम एरिया में, जिस प्रकार से वहाँ से लोगों का पलायन जो होता हुआ नज़र आ रहा है, वह नब्बे और उससे पहले की स्थिति को दोहरा रही है और बयां कर रही है। दर्जन भर से ज़्यादा लोगों की हत्या हो चुकी है। इसके बाद जिस प्रकार से भारत में सियासी तूफान मचा, कांग्रेस के लोगों ने बीजेपी को घेरना शुरू कर दिया और बीजेपी के लोगों ने मैच न हो, होने देने की बात कह डाली है, चाहे वो गिरिराज सिंह हो या फिर बिहार के उप मुख्यमंत्री तारकिशोर प्रसाद हों। वैसे तमाम बातें और भी नेताओं ने कही है, मगर इन दो नेताओं की बातें काफ़ी मुखरता से आई है, इसीलिए इन दोनों का नाम है। राजीव शुक्ला जो बीसीसीआई के उपाध्यक्ष हैं, वो भी अपनी बातें रख चुके हैं कि अगर ऐसा होता है तो फिर यह मैच को होने देना चाहिए, हमारा आतंकियों के लिए विरोध जारी रहेगा और आतंकियों ने जो भी किया वह गलत किया है। अब बात यह उठती है कि आखिर ये जो भारत और पाकिस्तान के मैच के वक्त ही ऐसी माहौल बन जाती है, तो दर्शक जिस प्रकार से एक पक्ष और दो पक्षीय हो जाते हैं। एक पक्ष का कहना है कि इस माहौल में और इस सिचुएशन में मैच नहीं होना चाहिए। एक पक्ष का कहना है कि इस सिचुएशन में मतलब कि अभी जो भारत और पाकिस्तान का मैच होगा चौबीस अक्टूबर को, उसमें हम पाकिस्तान को हरा करके और मुंहतोड़ जवाब देंगे। अब देखना यह है कि क्या कुछ होता है, मगर फिलहाल जिस प्रकार से अगर भारत अगर 24 अक्टूबर को मैच नहीं खेलती है तो कई नुकसान भी हैं। मगर दर्शकों को दर्शक कमेंट बॉक्स में राय दे सकते हैं कि मैच होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, वह यह बता सकते हैं इसमें। उसके बाद जिस प्रकार से आईसीसी का कह सकते हैं कि यह ये ट्रॉफी है, तो यहाँ पर अगर भारत यहाँ पर मैच नहीं खेलता है तो दो अंक जो है वह पाकिस्तान को मिल जाएगा। जो जो ए और बी जो दो ग्रुप बनाया गया है बारह टीमों की, उस उसमें उसके बाद भारत को नुकसान हो जाएगा अगर पाकिस्तान को पाकिस्तान के साथ अगर मैच नहीं खेलता है तो। उसके बाद अगर सेमीफाइनल और फाइनल में आएंगे तो फिर क्या करेंगे, यानी कि साफ साफ यहाँ पर कह सकते हैं कि मैच का विरोध होने के बाद मैच अगर नहीं होता है तो फिर भारत को ही नुकसान केवल अंकों का नहीं होगा, वहाँ पर ग्रुप स्टेज में ऊपर जाने के लिए भी अगर वह अंक घटेंगे तो फिर वहाँ पर भारत को मशक्क़त करनी पड़ सकती है और कह सकते हैं कि इसमें काफ़ी नुकसान भारत को ही होगा। मगर अगर ऐसे सिचुएशन में अगर मैच होता है तो कहीं ना कहीं जो लगातार आतंकी हमले होते रहते हैं पाकिस्तान के तरफ से होते हैं, पाकिस्तान परस्त मानसिकता के लोगों द्वारा जो वहाँ पर हो रहा है, वह जिस प्रकार से निर्मम हत्याएं हो रही है वह एक चिंता का विषय है। उसी के साथ ही खेल का मैदान भी कह सकते हैं कि सियासी बवंडर बनकर कई बार रह जाता है। भारत और पाकिस्तान का ऐसे ही एक दशक से द्विपक्षीय सीरीज कम कह सकते हैं कि बारह तेरह के वक्त ही हुआ था, उसके बाद कभी-कभी सीरीज वगैरह में होते रहता है। मगर जो पहले तो जो हमला हुआ था, आतंकी हमला हो गया था 2019 में, उसके बाद से और भी मामले ख़त्म हो गए, क्योंकि वहाँ पर जिस प्रकार से 2019 में वो हमले हुए 14 फरवरी को पुलवामा में, उसके बाद फिर और भी माहौल गर्मा गया, तो मैच लगातार न होने की ही बातें सामने आती है। उसके बाद आतंकियों का मनोबल जिस प्रकार से बढ़ रहा है वह न केवल कश्मीर के लिए चिंता का विषय है, बल्कि इस देश के तमाम भूभाग और सीमाओं के लिए भी चिंता का विषय है। इसलिए आप भी इस पर राय दे सकते हैं कि क्या मैच होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर मैच नहीं हुआ तो भारत को दो अंकों का नुकसान होगा ही। आईसीसी भी कुछ ऐसी प्रतिबंध बीसीसीआई के ऊपर लगा सकती है, मगर बीसीसीआई इतनी मजबूत है कि अगर चाह ले तो फिर आईसीसी को भी दबाव में ला सकती है, क्योंकि ये बातें पाकिस्तान के क्रिकेट बोर्ड और पाकिस्तान के नेताओं की जिस प्रकार से बयान आते हैं बीसीसीआई के बारे में कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अगर चल रहा है तो वह भारत के तरफ से ही चल रहा है, ये बातें वहाँ से भी सामने आ चुकी है। ये बातें उन लोगों ने भी एक्सेप्ट की है कि बीसीसीआई ही हमारी आधी क्रिकेट एकेडमी को कह सकते हैं कि वहाँ पर फ़ायदा पहुँचाती है, क्योंकि आईसीसी का जो सबसे बड़ा आय का स्रोत है वह बीसीसीआई यानी कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड है। अब एक बातें और उभर कर आ रही है कि अगर प्रतिबंध लग जाएगा कुछ ऐसा आईसीसी की तरफ से, तो फिर आगे के भी स्टेज में भारत को और भी तमाम मैचों में परेशानियों का सामना करना पड़ सकता है। और पाकिस्तान की यह नापाक हरकत और आतंकियों की यह करतूतें, कोई कितना भी इस पर एनालिसिस कर ले कि ये तमाम घटनाएं पाकिस्तान के लोग और पाकिस्तान परस्त मानसिकता के साथ नहीं हो रही है, यह मानने वाली बात नहीं है। उस पर अनेक चिंतन और विश्लेषण होते रहते हैं, वह लगातार होते रहने चाहिए। मगर ये तमाम बातें हैं कि ये पाकिस्तान परस्त सोच और पाकिस्तान परस्ती लोगों के द्वारा यह किया जा रहा है कश्मीर में, ये बातें भी एक सच्चाई है जिसको लेकर गृह मंत्री जितना जल्दी एक्शन ले और जागे। 370 के बाद से ही वहाँ पर माहौल ख़राब था, उसके बाद फिर जिस प्रकार से सेना भेजकर वहाँ पर कई माहौल को कंट्रोल किया गया, कई एरिया में आज भी इंटरनेट को बंद किया गया है और लगातार वहाँ पर कार्रवाई जारी है। तो अब देखना यह है कि भारत और पाकिस्तान का मैच होता है या नहीं होता है, इसको लेकर आप राय देना कमेंट बॉक्स में न भूलें। वहीं अब देखते हैं कि 24 अक्टूबर को क्या कुछ होता है। कई दर्शकों का कहना है कि पाकिस्तान को हराकर हम बदला ले सकते हैं, उसे बुरी तरह से हराएंगे 24 अक्टूबर को, तो हम बदला वहां पर ले सकते हैं। मगर फिर एक सवाल और उभरता है कि क्या एक तरफ हत्याएं होती रहेगी और दूसरी तरफ हम मैच खेलते रहेंगे। ऐसे तरह के दो दर्शक जो दो ध्रुवों में बढ़ चुके हैं, वो अपनी अपनी बातें लगातार सोशल साइडों से लेकर तमाम जगहों पर चौक चौराहे पर भी हो रही है। अब देखना है यह है कि क्या कुछ होता है और भी तमाम पॉलिटिकल अपडेट्स में हम लगातार आते रहेंगे, बिहार की और देश की राजनीतिक आबो हवा पर भी। अभी के लिए मैं इतना ही कहूँगा, आप बने रहिए Jhakas Bharat के साथ। मेरा नाम हुआ रविकांत, धन्यवाद।